Welcome to our channel. आइए जानते हैं Himachal से जुड़ी हुई कुछ बड़ी खबरों के बारे में। Himachal की ब्रेकिंग न्यूज़, रोजगार समाचार, कोरोना, मौसम और राजनीति से जुड़ी सभी खबरें पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।
सीसीटीवी की निगरानी में हो रही बहुतकनीकी संस्थानों की परीक्षाएँ। नकल को रोकने के लिए तकनीकी शिक्षा बोर्ड ने पहली बार लिया कैमरों का सहारा। नकल को रोकने के लिए तकनीकी शिक्षा बोर्ड की एक बड़ी पहल है और इससे शिक्षा की गुणवत्ता में भी सुधार होगा। यूजी प्रथम वर्ष की उत्तर पुस्तिकाओं का ऑन स्क्रीन मूल्यांकन करवाएगा एचपीयू। उत्तर पुस्तिकाओं को फिर से नई तकनीकी से मूल्यांकन करवाने की तैयारी में है प्रदेश विश्वविद्यालय। ऑन स्क्रीन मूल्यांकन मीनिंग कंप्यूटर के माध्यम से पेपर चेक होंगे, क्योंकि पिछले वर्ष जो है ऑन स्क्रीन मूल्यांकन के ऊपर प्रश्न उठाए गए थे, लेकिन ऑन स्क्रीन मूल्यांकन को जो है वो सिस्टम की ओर से क्लीन चिट दे दी गई थी। तो ऐसे में एक बार फिर से यूजी प्रथम वर्ष की परीक्षाओं का मूल्यांकन कंप्यूटराइज तरीके से ही हो सकता है। स्कूलों में बड़े बच्चे लेकिन नहीं बड़े शिक्षक। तो स्कूलों में एनटीटी शिक्षकों की भर्तियां अभी तक नहीं हुई। जो छोटे बच्चे स्कूलों में आए उनको JBT शिक्षक ही पढ़ाने के लिए मजबूर हैं। स्कूलों में JBT की भी काफ़ी समय से जो है वो कमीशन बेसिस रिक्रूटमेंट नहीं हुई। कई TGT जो स्टाफ है वो पदोन्नत होकर पीजीटी बन गया है। तो वैसे तो स्कूलों में शिक्षा विभाग की तरफ से JBT बैच वाइज रिक्रूटमेंट को शुरू कर दिया गया है, लेकिन अभी तक एनटीटी भर्तियाँ शुरू नहीं हुई हैं। एनटीटी भर्ती का ड्राफ्ट जो है अभी कैबिनेट में जाएगा और कैबिनेट के अप्रूवल के बाद ही एनटीटी भर्तियाँ शुरू हो पाएंगी। आशा करते हैं इस साल सरकार जो है एनटीटी भर्तियां जरूर शुरू करेगी। तो ऐसे में सरकार शिक्षा में गुणवत्ता के सुधार के लिए शिक्षकों की भर्तियां जो कर सकती हैं, JBT की बैच वाइज भर्तियां तो शुरू हैं, लेकिन जो B.Ed वाले हैं इन्होंने JBT की जो कमीशन बेस्ड भर्तियां होनी हैं उनके लिए जो है वो सरकार से रोक लगाने की मांग की है। B.Ed वालों को कहना है कि नई एनसीटीई गाइडलाइन के अनुसार उनको भी JBT भर्ती में टीचर बनने का मौका दिया जाए, उनको भी प्राइमरी शिक्षक बनने का मौका दिया जाए। तो ऐसे में ये मामला कोर्ट के विचाराधीन है और फिलहाल B.Ed वालों ने JBT की जो बैच वाइज भर्तियां हो रही हैं वो तो चालू है, लेकिन जो JBT की कमीशन वाइज भर्तियां होनी है उनके ऊपर रोक लगाने की मांग B.Ed वाले छात्रों ने की है। बात करें जीओए भर्तियों की, तो जीओए के पेपर लगातार लीक हुए हैं। पोस्ट कोड आठ सौ सतारह, पाँच सौ साठ, नौ सौ उनतालीस और नौ सौ पैंसठ के पेपर लीक हुए हैं। सारे मामले जो है कोर्ट की प्रोसेसिंग में हैं, लेकिन अभी जो है इन मामलों को निपटाया नहीं गया है। बहुत सारे जो जीओए के छात्र हैं वो परेशान हैं, टेस्ट क्वालिफाई कर चुके हैं लेकिन बेरोजगार बैठे हैं। अभी कड़ाके की ठंड में जीओए के छात्र जो है वो शिमला में मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू से मिलने भी पहुंचे थे। अभी विक्रमादित्य जी ने भी उनको ये निमंत्रण दिया है कि वो उनसे आकर मिले, अपनी समस्याओं के बारे में जो है वो उनसे विस्तृत चर्चा करें। तो ऐसे में हम लोग जीओए पेपर लीक के मामले में कोई बड़ा समाधान निकले ऐसी आशा कर सकते हैं, नहीं सरकार से भी आशा कर सकते हैं। फिलहाल कर्मचारी चयन आयोग को जीओ पेपर लीक के चलते ही निलंबित किया गया था।
तो जो जीओ का पेपर लीक हुआ है वर्तमान में, यहाँ पर जो है कुछ बड़े एक्शन सरकार ने लिए हैं। ये मामला जल्द सुलझ सकता है, कर्मचारी चयन आयोग बहाल हो सकता है और जो है जो भी भर्तियाँ फंसी हुई हैं, TGT की हैं, पीजीटी की हैं, एचपी सेव की भर्ती हैं, आईपीएच की भर्ती हैं, ये भर्तियाँ जो है वो सरकार जल्द ही शुरू कर सकती है। क्लास टेंथ और ट्वेल्थ के छात्र अगर किसी सब्जेक्ट में अपने मार्क्स को लेकर सेटिस्फाई नहीं है या उनकी सप्लीमेंट्री आ गई है तो ऐसी स्थिति में वो पुनर्मूल्यांकन या पुनर्निरीक्षण के लिए इकतीस जनवरी तक जो है आवेदन कर सकते हैं। आवेदन विद्यार्थियों को स्कूल के माध्यम से करने होंगे। अपनी एक प्रेस वार्ता को संबोधित करते हुए विक्रमादित्य जी ने कहा कि हिमाचल प्रदेश में पीडब्ल्यूडी विभाग में थर्ड और फोर्थ क्लास की वैकेंसीज खाली पड़ी हैं, स्टाफ की कमी है, फर्स्ट क्लास की भी कई वैकेंसीज खाली पड़ी है। तो ऐसे में जो है वो सरकार के माध्यम से या किसी रिक्रूटमेंट एजेंसी के माध्यम से इन वैकेंसियों को भरने के लिए जो है वो पीडब्ल्यूडी विभाग जो है एक खाका तैयार कर सकता है और रिक्रूटमेंट्स हो सकती हैं। और जो कोर्ट में पीडब्ल्यूडी के मामले लंबित चल रहे हैं, इन मामलों को भी सरकार जल्द से जल्द सुलझाने का जो है वो प्रयास करेगी। तो ऐसे में जो पीडब्ल्यूडी के मल्टीटास्क वर्कर केस हैं, इनके लिए भी हम लोग आशा कर सकते हैं कि जल्द ही कोई पॉजिटिव रिस्पॉन्स आएगा। बाकी अगर हम लोग देखें रिव्यू कमेटी की, तो अभी रिव्यू कमेटी की कोई रिपोर्ट नहीं आई है, लेकिन सरकार अपने प्रथम लक्ष्य में पंद्रह से लेकर बीस हज़ार की भर्तियां हर साल करना चाहती है। तो ऐसे में जो रुकी हुई भर्तियां सरकार इनको सबसे पहले शुरू करने का प्रयास करेगी और जो भी मामले कोर्ट के अंतर्गत चले हुए हैं अलग अलग भर्तियों को लेकर, इन्हें सुलझाने का भी जो है वो प्रथम प्रयास जो है वो सरकार की तरफ से रहने वाला है। नई गवर्नमेंट जॉब की बात करें तो एलआईसी में आप लोग आवेदन कर सकते हैं। अप्रेंटिस डेवलपमेंट ऑफिसर की टोटल जो है नौ हज़ार तीन सौ चौदह vacancy है और आप लोगों को सैलरी पैंतीस हज़ार छः सौ दस रुपये दी जाएगी। ऑल इंडिया ये जॉब vacancy रहने वाली है। इन vacancy के लिए अप्लाई करने के लिए लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दिया है। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो रिटन एग्जामिनेशन इन vacancy के लिए आपका होगा टीयर वन और टीयर टू में, और 10 फरवरी 2023 तक आप इन vacancy के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। बाकी इनकी वेबसाइट का लिंक भी मैंने दिया है। आवेदन करने के लिए आयु 21 से लेकर 30 वर्ष के बीच में रहेगी। एप्लीकेशन फीस की बात करें तो अनरिजर्व्ड ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए 750, एससी एसटी और फिजिकल डिसेबल के लिए सौ रुपये रहेगी। बाकी इनकी एग्जाम डेट्स भी यहाँ पर दी गई हैं। अगर आप लोगों की कोई क्वेरी है तो कमेंट सेक्शन के माध्यम से जरूर पूछें। Show support, like, share, subscribe to our channel for more educational video, more job updates, more news. Thanks for watching.